के deputy cm ts singh deo ने खिलाड़ी के अंदाज में कांग्रेस पार्टी में अपनी भूमिका को बता दिया है। सिंहदेव ने विधानसभा में चुनाव लड़ने को लेकर कहा कि पार्टी टिकट देगी तो चुनाव लड़ूंगा और अगर पार्टी टिकट नहीं देगी तो चुनाव नहीं लड़ूंगा। मैंने कहा अगर टीम में कंट्रीब्यूट कर सकता हूं तो खेलूंगा। मैं चाहूंगा कि मेरा सिलेक्शन हो, मुझे लगता है कि टीम में योगदान दे सकता हूं। वहीं टीम के वाइस कैप्टन बनने को लेकर सिंहदेव ने कहा है कि अभी तक के लिए बना हूं, अगले सीरीज के लिए सिलेक्शन होगा या नहीं, उसमें अगर सिलेक्शन होता है तो खुलेंगे। वहीं कांग्रेस की घोषणा पत्र समिति को लेकर कहा कि मैंने कहा मैं समिति में नहीं रहना चाहता हूं, सदस्य के रूप में हो या फीडबैक देने में मैं हमेशा उपलब्ध रहूंगा। इसके साथ ही सिंहदेव ने धान खरीदी के मुद्दे पर भी कुछ कहा।
ये कहा था, मुझे अगर ये लगता है कि मैं अभी भी टीम में कंट्रीब्यूट कर सकता हूं तो मैं खेलूंगा, मैं चाहूंगा कि मेरा सिलेक्शन हो। अगर मैं टीम में लग रहा है कि योगदान नहीं दे पा रहा, फील्डिंग करने झुक रहा हूं, बॉल हाथ से निकल जा रही है, कैच नहीं कर पा रहा, रन, रन नहीं बना पा रहा, विकेट नहीं ले पा रहा, तो फिर मुझे टीम में रहना चाहिए क्या? नहीं रहना चाहिए। और अगर मुझे लगता है कि हाँ नहीं कुछ योगदान दे सकता हूं, फिर अगर सिलेक्शन होता है तो खेलूंगा। उनकी सबसे बड़ी कमजोरी हो गई है धान की खरीदी, क्योंकि ऑन रिकॉर्ड दिल्ली की सरकार ने ये कह दिया कि अगर आप बोनस दोगे तो हम आपका चावल ही नहीं उठाएंगे। जो धान खरीदने की बात आज सरकार केंद्र की कर रही है, उस सरकार ने चावल उठाने के लिए लिखित में कहा है कि हम चावल नहीं उठाएंगे, पी डी एस का भर उठाएंगे, बाकी चावल नहीं उठाएंगे। अर्थात पहली चीज वहीं प्रमाणित हो जाता है कि वो धान खरीदी नहीं कर रहे हैं। अगर वो धान खरीदी कर रहे होते तो चावल नहीं उठाने की तो बात ही नहीं होती।